Hey guys, welcome back to my youtube channel Mrs.Dipika Dewan, मैं हूँ आप सभी की दोज दिपिका, आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ घरेलू उप्टन के बारे में, उप्टन के बारे में वैसे तो आप लोगों ने सुना होगा उप्टन क्या होता है, क्या नहीं होता है क्योंकि हमारी जो बेनेफिट है, और यह हमारा जो कल्चर था, मतलब जो पहले के लोग थे तब से उप्टन की परंपरा रही है, और उप्टन बहुत ही हल्दी होता है, वारे सकीन के लिए हमारे सकीन के पी- अच को बैलन्स करके रखता है तो हम लोगों के किया मतलब धीरे-धीरे जैसे-जैसे हम लोग modern होते गए उप्टन को हमने छोड़ दिया और chemicals की तरफ हम लोगोंने forward हो गया है तो उप्टन की जगा ले लिए facial ने लेकिन आपको अगर मैं बताऊं तो उप्टन की अगर benefits की हम लोग बात करते हैं अगर आप लोगों की शादी होने वाली है तो यह वीडियो आप लोगों की बड़ा informative होने वाला है और यकीन मानिए girls या boys जो भी है अगर आपकी शादी होने वाली है आपको प्टन मत करवाना उससे आप काले हो जाओगे आपके स्किन पर टान हो जाएगा ऐसा कुछ नहीं होता है उसमें डली हुई हर चीज आपके स्किन के लिए बहुत beneficial होती है अगर अब्दुलन की बहन है या अब्दुलन की friend है तो भी आपके लिए video informative होने वाला है क्योंकि पार्लर वाली जो भी है उनको अपना business चलाना है सबकुछ उनको भी इतना knowledge नहीं होगा maybe आजकल बहुत सहर कोई parlor खोलके बैठा है पैसा कमाने के लिए तो जिनको knowledge है उनकी में बात नहीं कर रही हूं जिनको knowledge नहीं है उनकी में बात करूँ क्योंकि obviously सबको अपनी दुखान चलाने होती है तो वो लोग क्या करते हैं आप आप लोगों से कहते हैं आप फेशल करवालो आप लोग बॉड़ी पॉलिश करवालो इससे आपके स्किन पर यह आएगा आप उप्टन मत लगवाना इवन मैंने देखाया है ब्राइट्स अपने फेस पे भी टश नहीं करवाती हो उप्टन वो बोलते हैं कि नहीं हमारे प बनता है वो आपको अगर आप 7 डेज एवन मैं तो कहूंगी 15 दिन पहले से उप्टन करवाना अपने स्किन पर शुरू कर दीजिए उप्टन कैसे करना है क्या करना है बनता कैसे है वो आज में इस वीडियो पर बात नहीं करूंगी मैंने इस उप्टन के ऊपर बहुत सारे तरीके के अप्टन बनते है और हर तरीक शे अपनी सिकन की प्रोबलमे क्या साफ से अपना अप्टन बना सकते हैं जो में पंटन मता है वो हुप्टन था बीसन हलory отвеч जो और यह मिरल इनसे यलोग इसे यलो कलर का जो अपने देखा हो का शादिता इस्प्शली हल्डी की तो जो हल्दी बनती है वो basically main upton हमारे Indian culture का है तो जो वो upton है अगर आप से daily अपने skin पे daily भी नहीं तो week में अगर तीन बार भी अगर आप उसके इसे अपने skin पे प्लाई करते हैं नहाने से पहले आप अपने skin पे लगा दीजे उसके बाद उसे dry होने दीजे 10 seconds और आप क्या करिए oil ले लिजे अपने हाथ पे और उसको हलके हलके हाथ से रब करके उतार दीजे उससे क्या होगा उसको बहुत तेज नहीं रगड़ना है हम लोग क्या सोचते हैं कि वो बहुत तेज रगड़ेंगे तो शायद वो हमारे skin के मैल को बहुत ही अच्छे से निकाल रहा हम जादा गोरे हो जाए तो आप उससे बिलकुल तेज नहीं उतार ना है क्योंकि उससे आप अपनी क्यों को डेंगे उससे आप मिल्ला प्तन का फाइदा नहीं लेना है आपको क्या करना है और बहुत ही स्मूधली आप जब एलेगे हालकि अप्रasal तीन से-चार बूंध-ट और अपनी स्किन पर उत्तरने लगेगा और यो अपकी ड़ू इच्छे साथ में उतरने लगेगे क्योंकि हम लोग जब face की भी बात करते हैं तो face पर हम लोग कभी भी harshly हमारे face को रब नहीं करते हैं तो skin भी आपकी ही body का एक part है आपकी hands है सब कुछ आपके लिए उतना ही important है जितना upton आपके face के लिए याप अपना face जितनी care अपनी face की करते हैं उसे सबसे अपने all body की करिये तो जादा फायदा होगा तो upton basically क्या करता है हम लोग क्या करते हैं साबून लगाते हैं skin पे daily साबून लगाया साबून से नहाय चलती है लेकिन क्या होता है साबून में इतने सारे chemicals होते हैं प्रेस्टिसाइज उसमें टॉक्सिंस इतने जादा heavy amount में होते हैं जो हमारी body पे जब भी हम उसे लगाते हैं अपलाय करते हैं तो हमारी skin को dry और dry बनाते हैं plus हमारे skin का pH level वो खराब करते हैं अब skin pH level क्या होता है skin pH level अगर खराब हो जाता है क्योंकि हमारे skin का मतलब एक जो पहले की लोग थे आपने कभी नी सुनाओगा जब आपके skin pH खराब हो जाता है ना तो आपके skin पे issues होने लगते हैं जिसे कि आपको acne हो रहे हैं back पे या face पे every time मतलब हमें overall body की बात कर रहे हूं आपको face पे dryness हो रही है इचीनेस हो रही तो आपके skin पे pH कारण होते हैं आपके skin का texture समझ लीजे मतलब इस तरह समझ लीजे कि आपके अगर आप डेली साबून से नहा रहे हैं तो आपके skin का moisture जो है content वो एकदम खराब हो जाएगा dry हो जाएगी आपके skin इचीनेस आपको feel होगी लेकिन जिस दिन आपने एक दिन भी अगर उप्टन से नहा लियाना आपको उस दिन लगेगा कि इस reality मी तो मैं आज नहाया हूँ इतने दिन तो मैं बस अपने skin पे साबून को रगड के बस यह नहा के चला गया था एक बार try जरूर दीचेगा उप्टन को अगर आप उप्टन से एक बार नहाते है न अब उप्टन से बहुत सारे तरीके के होते हैं मैं आपको एक video बना दूँगी पूरा separate recipes share कर दूँगी और अगर आपको और उप्टन की recipe चाहिए तो तो गाइस यह मेरा एक उप्टन के ऊपर video था तो प्लीज अगर आप ब्राइड है या कोई भी reason है आप ब्राइड नहीं भी है तो चलता है किसे पसंद नहीं है smooth skin, fair skin, glowy skin आपकी skin glow करने लगे कि naturally तो मेरा एक और पता है उप्टन आप मनाते हैं तो आपको कोई fancy चीज नहीं करने कि बाहर से आपको लेकिया है जो भी आपकी पस घर में है even आटे का भी आप उप्टन मना सकते है आटा लें दही में फैंटे और उसमें दही में दूद में किसी में अगर आपको tan हुआ है तो उसके बाद अपना body पर अप्लाइ कर दे उसके बाद उसे जब हलका सूखने लगे बहुत सादा उसको dry नहीं करना है फिर क्या होगा फिर आपको रोगरना पड़ेगा दम लगाना पड़ेगा उसको उतानने के लिए तो ये मेरा एक उप्टन के बेबीस को भी आप उप्टन लगा सकते हैं तो जो उप्टन के benefits वो धेरो है उसके side effects कुछ भी नहीं है इवन ही आपकी body में जाकी आपकी toxins होता है उन्हें भी बहार करता है जो bad toxins आपकी body में जमा हो जाते हैं जो chemicals use करते हैं उनके वज़े से तो ये भी उन्हें बहार तो उप्टन के तो मैं बतानी सकते कितने benefits हैं तो आज से इस वीडियो को देखने के बाद में अपने family में जरूर सभी को बोले उप्टन से जरूर नहाए एक बार जितने का आप साबून लाता है उससे तो कम cost पड़ेगी उप्टन की घर में बना के आपनाया कोई fancy मत तन के साब हल्दी उसमें जो डलती है उसका जो effect होता है वो क्या करता है अपके skin पे अगर tan है तो आपको रिमूव कर देती है आपको detan करती है हल्दी naturally इसलिए brides को जब भी हम लोग हल्दी की रसम में हल्दी लगाई जाती है कि उनकी जो skin पे जतनी भी tanning है वो remove हो जाए तो इससे क्या होगा आपके skin और आप जब भी दूप में जाएंगे और पता है इस सब लोग बोलते हैं कि फिर आप upten लगागे दूप में जोब काले हुचाते हो ऐसा कुछ भी नहीं होता है इस सिर्फ बोलते हैं मेद्स हैं ब्रांतियां है तो इनकी तरफ बिलकुल नाचरली वो आपके skin को SPF देता है आपके skin पे even suntan हो रखा है तो भी उसे remove करेगा तो upten लगाने से बिलकुल नाडरे आपकी hair growth पे भी उसका असर पड़ेगा आपकी skin दिन बर दिन soft होती जाएगी baby soft skin जिससे कहते हैं तो थोड़े दिनों बाद में आपको feel होने लगेगा even one wash के बाद में आपको आपके skin पे huge chain नजर आएगा कि आपको लगेगा या मतलब क्या है यह पूरी अजल है गंदगी साफ हो गई आपके शरीर की आज तो अगर आपको मेरा video अचा लगा हो तो please guys मुझे like share and subscribe कीजए ये video आप अपने family वाले बड़े बुड़े बुज़र चोटे बच्चे मौसी के टाता के नाई के जो भी everything सब के साथ share कर सकते हैं और bye bye next video में मिलती हूँ